नभुस्षा दोस्तों, Current Affairs Revision Prelim 2018 में आपका सौगत है Prelim 2018 के लिए IR Revision में यह हमारा तीसा लेक्षर है चलिए discussion स्टार्ट करते हैं सबसे पहला आठ कल India-Israel Industrial Research and Development and Technological Innovation Fund के बारे में है I4F India और इसराइल मिलके इस fund को establish करेंगे देखो वैसे तो इस fund को establish करने को लेके M.O.U. तो पहले ही सायन हो गया था जब भारत के पधानमंतरी मोदी इसराइल की आतरा पर गए थे लेकिन cabinet ने approval दिया अगस्त में इसलिए यह अगस्त के current affair में भी है अगर हम इस fund की बात करें तो इंडिया और इसराइल हर एक साल पांच सालों तक इस fund में चार मिलियन डोलर्स कोंट्रिब्यूट करेंगे यानि चार मिलियन डोलर्स हर एक साल पांच सालों तक इसराइल कोंट्रिब्यूट करेंगा और चार मिलियन डोलर्स इंडिया और इस्राइल के द्वारा joint research projects चलाए जाएंगे कई सारी areas में जैसे water, agriculture, energy, digital technologies तो इन सब areas में मिलकर research करेंगे इंडिया और इस्राइल इस fund की साइथा से तो ये पूरा article था I4F के बारे में इंडिया इस्राइल इंडिया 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 RECP देखो एक proposed free trade agreement है 16 देशों के बीच में अभी proposed है, form में नहीं आया है, 2012 से negotiations चल रही है लेकिन negotiations finalize नहीं हुई है कौन-कौन से 16 देश हैं इस economic partnership में, 10 देश तो देखो एशियान के हैं और 6 देश अलग हैं, एशियान के कौन से 10 देश हैं, बरुनई, कमबोडिया, इंडोनेशिया, लाओस, मिलेशिया, मयमार, फिलिपीन, सिंगापूर, थाइलेंड, वियतनाम, और बाकी जो बच्चे व के बीच में, form में आ सकती है, 16 देशो के बीच में, 40 trade agreement established हो सकता है, तो याद रखिएगा, membership भी आप याद रखिएगा, important है, चुकि इंडिया member है, इस economic partnership का, चलते हैं, अगले article की तरफ, अगला article, US-India strategic partnership forum के बारे में है, ये forum एक non-profit corporation है, इस forum में, इंडिया के भी representatives हैं, इस partnership forum को establish किया गया है, इंडिया और USA के बीच जो trade relations है, उनको मजबूत बनाने के लिए, दोनों देश trade के छेतर में, आपस में corporate करें, ताकि दोनों देशों में, economic growth rate बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा job उत्पन हो, innovation आए, इन सब objectives के साथ, इस partnership forum को establish किया गया है, इंडि का पहला edition इंडिया में, देली में organize हुआ, 2017 में, इस exercise को organize किया गया, National Disaster Response Force, यानि NDRF के द्वारा, मकसद यानि objective ये था, इस तरह की exercise को organize करने का, कि BIMStack के जो member countries है, वो एक दूसरे से सीखें, disaster से किस परकार से निपट सकते हैं, यानि किस परकार से response होना चाहिए, ज़्य region में आती है तो, और आपस में cooperation establish हो, BIMStack के member countries के बीच में, disaster के वक्त, तो देखो BIMStack के साथ member countries है, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Myanmar, Thailand, Sri Lanka, पूरी full form है, BIMStack की Bay of Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Cooperation, पिसले मैंने की division वीडियो में हमने BIMStack के बारे में detail से चर्चा की थी, अभी ये exercise के बारे में आप यार रखन BIMStack disaster management exercise का पहला edition इंडिया में देली में organize हुआ, चलते हैं अगले article की तरफ, अगला article सीता के बारे में है, Sporting Indian Trade and Investment for Africa, International Trade Center का ये project है, अभी देखो, इंडिया और East Africa के बीच में, trade, investment और export को लेके बहुत ज़ड़ा scope है, लेकिन East Africa से इंडिया में सिरफ primary communities का export होता है, इस project क इस हाइता से, East Africa के countries में वहाँ पर उन्ठी capacity building की जाएगी, skills दी जाएगी, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा commodities का export कर सके इंडिया में, और इंडिया में जो small industries है, वो भी interested होती है, East Africa में investment को लेके, लेकिन उन्हें जानकारी नहीं होती, East Africa की जोगरफी के बारे में, और इंडिया की जोगरफी के बारे में, और आप किन sectors में invest कर सकते हो, तो दोनों को फाइदा होगा, इंडिया से investment जाएगी East Africa में, और वहाँ से export बढ़ेगा, इंडिया और East Africa के बीच जो trade relations है, वो ओज़़ए strengthen होंगे, तो मेली देखो East Africa के 5 countries सामिल हैं इस project में, sporting India trade and investment for Africa, पॉरेंट है याद रखेगा सीता project के बारे में, चलते हैं अगले आर्टिकल के तरफ, अगला आर्टिकल, Global Retirement Index के बारे में है, ये index calculate क्या गया है, French Assessment Management Company, Netixis Global के द्वारा, 43 countries को ranking दी गई है, Global Retirement Index में, Netixis Global के द्वारा, देखो चार क्रिटेरिया के अधार पे, ये Global Retirement Index त् है ये नहीं, दूसरा क्रिटेरिया है, Access to Quality Financial Services, जो persons retired हो गए है, उनके लिए क्या Quality Financial Services, अवेलेबल है ये नहीं, तीसा क्रिटेरिया है, Access to Quality Health Services, अवेलेबल है ये नहीं, और चोथा क्रिटेरिया है, Clean and Safe Environment, तो चार क्रिटेरिया के अधार पे ये Global Retirement Index त्यार किया गया है, इं लेकिन एक दो अनिपोर्टेंट आर्टिकल कवर हो जाए तो भी कोई बात नहीं लेकिन कुछ शूटना नहीं चाहिए चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ अगला आर्टिकल यूरेनियम बैंक के बारे में है क्या कंटेक्स्ट है इंटरनेशनल अटोमिक एनरजी एजनसी ने उरेनियम बैंक ओपन किया है कजाकिस्तान के सहर उसकी में में 9010 लो इंडिश्ट उरेनियम कैपैस्टी होगी इस उरेनियम बैंक की विबिन कंट्रीज ने इस उरेनियम बैंक के लिए कोंट्रिब्यूट किया है जैसे नोर्वे, नुकलियर थ्रेट इनिशेटिव, यूडोपियन उरेन, कुवेर, यूएसे इन सब ने कोंट्रिब्यूट किया है इस उरेनियम बैंक के लिए जिसको ओपन किया गया है कजाकिस्तान के सहर उसकी में में जिन देशों ने comprehensive safeguards agreement sign किये हैं IAEA के साथ, यानि International Atomic Energy Agency के साथ उनको last resort के तोर पे low enriched uranium परवाइड करेगा ये uranium बैंक अब देखो काफी सारे देश ऐसे हैं जिनोंने IAEA के साथ safeguards agreement तो sign करके रखे हैं लेकिन फिर भी उनको market से low enriched uranium नहीं मिल पाता nuclear power plants के लिए या फिर peace purpose के लिए तो वो अपने आप से अपने देश में uranium को in reach करना ना start कर दे last resort के तोर पे अगर उनको market में uranium नहीं मिल पा रहा है तो ये bank uranium bank उनको उन देशों को uranium provide करेगा तो ये पुरा article है आप ये जुरूर याद रखेगा कजाकिस्तान के सहर ओस्की मैं city में ये uranium bank established किया गया है UPSC पूछ सकती है कि recently a uranium bank was established in which country या फिर in which city तो जुरूर याद रखेगा चलते हैं आगे अगरा article इंडिया फिलिपाइन्स के बारे में है क्या context है इंडिया ने निदने लिया कि इंडिया तीन पॉइंट दो क्रोड की financial assistance देगा फिलिपिन्स को ताकि फिलिपेंस की जो forces है वो ISIS से लड़ सके actually मई में फिलिपेंस की एक city मारावी मिंडनाव प्रोविंस में वहाँ पे ISIS ने कबजा कर लिया था और लड़ाई चल रही थी फिलिपेंस की जो forces हैं वो कोशिस कर रही थी कि ISIS के कबजे को मारावी city से छुड़वाय जासके तो इसी बीच इंडिया ने निरने लिया कि इंडिया फिलिपेंस को 3.2 क्रोड की financial साहिता देगा ताकि फिलिपेंस की जो forces है वो ISIS से लड़ सके काफी कम हैं वैसे 3.2 क्रोड और देखो एक बात ये भी आद रखना ये फर्स्ट टाइम है कि इंडिया ने किसी देश को financial assistance दी हो deadly ग्रूप से लड़ने के लिए यानि terrorism से लड़ने के लिए इंडिया ने पहली बार किसी दूसरे देश को financial assistance दी है ये important fact है UPSC फिकार से पूछ सकती है कि हाल ही में इंडिया ने कौन से देश को financial assistance दी थी terrorism से लड़ने के लिए नाम होगा Philippines चलते हैं अगले article की तरफ अगला article USA की नई अफगान policy के बारे में है चार points है मेली USA ने अपनी नई अफगान policy में इंडिया को कहा कि इंडिया अफगानिस्तान में economic development लाने के लिए एक बड़ा goal निभाई दूसर point USA ने अपनी नई अफगान policy में पागिस्तान को criticize किया और कहा कि पागिस्तान के यहां जो terrorist camps चल रहे हैं पागिस्तान terrorist को सरन देता है इन सब terrorist camps को बंद करे पागिस्तान यह दूसर point है तीसर point USA ने कहा कि देखो हमारा काम अफगानिस्तान में आतकवादियों के खिलाफ terrorism के खिलाफ जो यूद चल रहा है उसे जीतना है ना कि अफगानिस्तान की nation building यह तीसरा point चोथा point USA ने कहा कि हम दो तरह के रोल निभाएंगे अफगानिस्तान के अंदर एक counter terrorism missions और दूसरा अफगानिस्तान की forces को train करना तो यह चार point है USA की नहीं अफगान policy के बारे में चलते हैं आगे अगला article Petra Paul और Benapol के बारे में है यह integrated check post है इंडिया और बंगादेश के बीच में UPSC पूछ सकती है ध्यान रखिएगा कौन से देश के बीच में integrated check post है Petra Paul और Benapol इंडिया और बंगादेश के बीच में अभी context क्या है news का context यह है कि यह जो integrated check post है इंडिया और बंगादेश के बीच में इन्हें 24 गंटे और 7 दिन operationalize किया जाएगा पहले यह 24 गंटे 7 दिन operationalize नहीं रहती थी लेकिन अभी इन integrated check post पे trade को और ज़्यदा enhance करने के लिए यह निरने लिया गया है कि 24 गंटे 7 दिन यह जो integrated check post है वो operationalize रहेंगी Indian side में Lance, Ports, Authority of India और Central Board of Exigns and Custom operate करती है इस integrated check post को चलते हैं अगले article की तरफ अगला article Global liability ranking के बारे में है world के different cities को liability के अधार पे ranking देता है यह global liability ranking mainly 140 cities को ranking दी गई है और Australia का जो male bone सहर है उसको पहला स्थान पर आप्थ हुआ है इस global liability ranking में इस ranking को publish क्या गया है Economist Intelligence Unit के दवारा और देखो इस ranking को त्यार करते वक्त 30 factors को consider किया गया है जैसे किसी city में public safety कैसे है healthcare, education, infrastructure, environment यह सब चीजे कैसे हैं तो इन 30 factors के अधार पे within cities को 140 cities को ranking दी गई है global liability ranking में इंडिया की कोई city ना तो top 10 में है और ना ही last 10 में है सबसे last में स्थान प्राप्त हुआ है Damascus जो Syria की city है पहला स्थान Melbourne को दूसरा वियना और बाद में लिश्ट इस परकार से है यह सारे याद रखने का उसक्ताब को नहीं है चलते हैं अगले article की तरफ अगले article पगोडाज के बारे में है मयामार का जो बागन सहर काफी ज़्यादा फेमस है पगोडाज के लिए पगोडाज वर्चिप प्लेसिज हैं बुदिजम से सम्मन दित लेकिन देखो यहाँ पे बागन में भुगम पा गया था मयामार में तो यह जो पगोडाज हैं इनकों काफी ज़्यादा नुकसान पहुचा था अब इंडिया और मयामार ने एक M.O.U. साइन किया है इंडिया मदद करेगा मयामार की बागन में भुकम के कारण जो पगोडाज को नुकसान पहुचा था उन पगोडास को कंजव करने में उनको रिनोवेट करने में इंडिया मदद करेगा मैमार की इस परकार का M.O.U. साइन हुआ है इंडिया और मैमार के बीच में तो देखो इससे जो इंडिया और मैमार के रिलेशन्स हैं वो और ज़्यादा मजबूत होंगे और जबकि देखो तो तूरिस्ट जब वहाँ पर इस सिटी में जाएंगे मैमार में बागन में तो उनको पता लगेगा कि इंडिया ने अपनी एक्सपर्टीज की साहिता से इन पगोडास को रिनोवेट किया है या फिर कंजव किया है तो इंडिया की जो गुडविल है वो दूसरे रेसों में भी बढ़ेगी तो ये आप याद रखेगा बागन में पगोडास को रिनोवेट या फिर कंजव करने के लिए इंडिया ने MOU साइन किया है मैमार के साथ चलते हैं आगे अगला अर्टिकल टापी पाइपलाइन के बारे में हैं तापी की फुल फोर्म है तुर्कमेनिस्तान को इंप्लिमेंट करने के लिए श्टीरिंग कमेटी की जो मीटिंग है वो इंडिया में और्णाइस हुई लेंथ है तापी पाइपलाइन की 1814 किलोमीटर से लेकिन देखो बहुत सारे रीजन्स के कारण तापी पाइपलाइन के जो प्रोजेक्ट है वो रुका हुआ है हाल फिलाल में चारो देश कोप्रेट कर रहे हैं ताकि इस प्रोजेक्ट को इंप्लिमेंट किया जाए और जो अब्जेक्टिव है तापी पाइपलाइन का 90 मिलियन स्टेंडर क्यूबिक मीटर्स की जो गैस है वो सप्लाइई होगी एक दिन में 30 सालों तक और देखो 90 मिलियन स स्टेंडर क्यूबिक मीटर्स की सप्लाइ अफगानिस्तान को मिलेगी अगला आटकल इंटरनेशनल ओर्गनेजेशन फॉर माइगरेशन से समझनित है यह एक इंटर गवर्मेंटल ओर्गनेजेशन है इस्टाबलिस की गई थी 1951 में जब इसे इस्टाबलिस किया गया था तब तो यह और्गनेजेशन यूएन का पार्ट नहीं थी लेकिन 2016 में यह और्गनेजेशन की यूएन का पार्ट बन गई हैं इंटरनेशनल ओर्गनेजेशन फॉर माइगरेशन का जनेवा स्विजर रैंड में फिलाल मेंबर्स की संख्या है 166 और याद रखेगा इंडिय अगले आठकल की तरफ अगला इंटरनेशनल वैक्सिन इंसिचूट के बारे में है क्या कन्टेस्ट है MOU sign हुआ है ICMR Indian Council of Medical Research और International Vaccine Institute के बारे में दोनों organizations मिलके collaborate करेंगी vaccine research और vaccine development में IVI यानि International Vaccine Institute के बारे में हम बात करें तो इसका headquarter है Seoul South Korea में और इसे establish क्या गया था UNDP के परियासों से काम क्या है IVI का काम है नई vaccines प्रोड्यूस करना या फिर पहले आलेड़ी जो vaccines हैं उनको उनकी efficiency को और जड़ा इंप्रूव करना ताकि लोग को infectious disease से protect किया जासके और इंडिया देखो हमेशा से collaborate करता रहा है IVI के साथ 2007 से ही और 2012 में तो इंडिया full member बन गया IVI के governing council का एक देखो जो काफी famous example है इंडिया ने IVI के साथ collaborate किया और collaborate करके शैनकोल एक first low cost oral cholera vaccine है इसको develop किया इंडिया ने IVI के साथ मिलके तो याद रखेगा शैनकोल जो vaccine है ये first low cost oral cholera vaccine है इंडिया ने international vaccine institute के साथ मिलके collaborate करके इस vaccine को develop किया है license मिला इंडिया में 2009 में और WHO ने इस vaccine को pre-qualify किया 2011 में तो इस discussion में फिलाल इतना ही है Current Affair Revisions Prelim 2018 की सीरीज में IR का ये हमारा तीसरा revision lecture था Thank you, thank you very much for discussion